हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? कैसी चल रही है मेरे छोटे भाई बहनों की तैयारी? आई होप कि चाहे आप आरएस की तैयारी कर रहे हो या आईएएस की तैयारी कर रहे हो या दोनों की तैयारी एक साथ कर रहे हो, पूरी जी जान से आप ना मतलब तैयारी कर रहे होगे। जैसा कि आप सभी लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़े हुए हो, तो वहां पे आपने देखा कि हम मैंने एक अभी बुक लिखी थी और साथ में को ऑथर आकृति थी, तो हमने जी एस फोर की ना जो प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस थे उनके ना मॉडल आंसर्स लिखने की कोशिश की थी। अब इस बुक में क्या है, क्या ये बुक है ना मतलब कि सारे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं क्या इसमें, क्या ये रिवीजन के नोट्स के तौर पे काम आ सकती है, ये बुक हमें मिलेगी कहाँ पे, जो बाकी बुक्स हैं उनके अंदर ऑथर कौन है, और है ना मतलब इस बुक को किस तरीके से यूटिलाइज करना है, क्या ये बुक है ना मेंस की टेस्ट सीरीज के साथ यूज करनी है, क्या ये बुक है ना मेंस की टेस्ट सीरीज का एक रिप्लेसमेंट हो सकता है, क्या डेली आंसर राइटिंग का एक बढ़िया सोर्स हो सकता है, उन सारी चीजों के ऊपर आज है ना हम एक थोड़ी सी चर्चा करेंगे और आप इनके बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले अपन ये बात करते हैं कि इस बुक के ऑथर कौन है। तो बुक देखो जीएस वन टू थ्री फोर चार पार्ट की आ रही है ये, ठीक है, ये अकेले एक बुक की नहीं आ रही। तो आप जहां पे भी जैसे इसको देखोगे ना तो जीएस वन टू थ्री फोर अलग अलग है ना, जो मतलब कि जो सेक्शंस की आ रही है, इनको आप अलग भी मतलब कि ले सकते हो, एक साथ भी ले सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन आपकी कौन से सब्जेक्ट की कितनी तैयारी है। ऑथर कौन कौन है, तो ऑथर देखो इसमें जीएस वन और फोर में मैंने और आकृति ने दोनों ने मिलकर ना मतलब कि क्वेश्चंस को लिखा है। जो जीएस थ्री है तो जीएस थ्री में मुझे ऐसा लगा कि मेरे थोड़े मार्क्स कम रहे हैं, तो फिर है ना जो इस साल के आदित्य शर्मा जीएस थ्री के जो टॉपर्स थे उनके साथ मिलके हमने वो बुक लिखी। उसके अलावा जीएस टू के अंदर कौन कौन है, मैं हूं, शुभम यादव। शुभम यादव भी है ना मतलब कि अपने जीएस टू के टॉपर है और जीएस टू में मेरे भी काफी बढ़िया मार्क्स थे, तो मैंने शुभम ने और आकृति ने लिखी है। मतलब कि जिसका जो भी कोर एरिया था, जो स्ट्रॉन्ग एरिया था, उन्होंने उस सब्जेक्ट को ना मतलब लिखने की कोशिश की है। अब ये कहाँ पे मिल सकती है, तो जैसे कि आपको ना telegram channel के ऊपर लिंक डाली थी वहां भी मिल सकती है। और है ना मतलब ये जो मेरी जो ब्लॉग लिख रखा है मैंने जो Gaurav budania वाला, तो उसके ऊपर भी आपको ना मतलब कि ये मिल जाएगी। उसके अलावा अभी अमेजन के ऊपर भी उपलब्ध हो चुकी है ये। तो ये देखो बहुत ज्यादा कोई एक्सपीरियंस तो था नहीं कि किस तरीके से क्या लिखना है, तो मतलब कि ये सारे हैंड रिटन सीधे नोट्स लिए, वो जो यूपीएससी वाली ए फोर वाली जो शीट आती है ना वो शीट उठाई, उसी के ऊपर डायरेक्ट आंसर लिखे और उसको ना मतलब कि डायरेक्ट ना प्रिंटर को जाके दे दिया कि भाई इनको प्रिंट कर दे। और अब इसमें क्या है ना कि थोड़ा सा फर्स्ट टाइम है कभी, और बहुत ज्यादा कोई बड़ी जो यूनिक जो कंपनी होती है बड़ी बड़ी जैसे टीएमएच वगैरह है, अरिहंत वगैरह है, उनके साथ लिखी हुई नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा लॉजिस्टिक अरेंजमेंट में ना मतलब कि थोड़ा टाइम लग रहा है। तो आपको ऐसा हो सकता है कि आपने ऑर्डर किया हो पाँच सात आठ दिन तक है ना मतलब आपको बुक नहीं मिली हो, क्योंकि ना थोड़ा तो बीच में फ्लड आ गई थी, उसकी वजह से प्रिंटिंग वगैरह सारे इम्पेक्ट हो गई थी, और थोड़ा सा लॉजिस्टिक भी ना मतलब उतना अच्छे से मतलब कि काम नहीं किया इस फ्लड की सिचुएशन में। लेकिन अभी सिचुएशन शायद नॉर्मल है, आप यहाँ पे जाके ऑर्डर करोगे तो आपको एक्सपेक्टेड है कि पाँच सात दिनों के अंदर ये बुक आपको मिल जाएगी। तो ये चीज तो अपन ने बुक के बारे में की।
तो अब ना बुक के बारे में एक जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना, मतलब कि बहुत सारे बच्चों ने पूछा कि सर इसको यूटिलाइज कैसे करें, इस बुक के अंदर क्या है। तो देखो इस बुक के अंदर है ना हमने 2017 से लेके 2022 तक, मतलब 17, 18, 19, 20, 21, 22, ठीक है, तो मतलब छह साल के जो पेपर थे उनको लिखने की कोशिश की है। और जो एथिक्स वाला है उसमें 2018 से 2022 किया, तो उसमें पांच साल के हैं, बाकी में छह छह साल के पेपर है। तो अब छह साल के पेपर है ना, इसमें आपको क्या करना है, आपको ये देखना है, इस बुक का यूटिलाइज करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि आप ना रिवर्स स्टार्ट करो, ठीक है। रिवर्स स्टार्ट करने का मतलब है कि जैसे 2022 का आपको पेपर लिया, 2022 में ना जितने भी पॉलिटी के क्वेश्चंस आए हुए हैं, कितने पॉलिटी के जो क्वेश्चंस आए हुए हैं ना, मतलब एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ, जो जीएस टू से मतलब कि जो स्टार्ट करेंगे, तो जैसे कि पॉलिटी के जो क्वेश्चन आए हुए हैं ना, तो पॉलिटी के क्वेश्चंस को पहले आप उठाओ और जो आपने पढ़ तो रखा होगा अभी तक, और उसका ना मतलब आप आंसर लिखने की कोशिश करो, ठीक है। उसको एक स्टिपुलेटेड टाइम में ना मतलब आंसर लिख दो, मतलब सात आठ मिनट के अंदर आपने जैसे ही आंसर लिखा, फिर उस आंसर को मतलब आप रखो और उस समय पांच मिनट आप चाय पानी जो भी किया हो, फिर उसके बाद आप देखो कि उसको कंपेयर करो अपने वाले जो मतलब कि जो बुक के अंदर जो आंसर दिया हुआ है ना उसके साथ आप कंपेयर करो, ठीक है। उसके साथ कंपेयर करोगे ना तो कंपेयर किस तरीके से करना है आपको, देखो कंपेयर जब भी, भी करो ना तो आप उसको ना मतलब कि पांच सात सब हेडिंग के अंदर है ना आप डिवाइड कर लो। जैसे सबसे पहले इंट्रोडक्शन, ठीक है, सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन में जाओ, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में आप देखो एक टेबल है ना आप बना लेना। इस टेबल को यदि आपने ना बहुत अच्छे से यदि इसको मतलब कि न्यूट्रल होके जज कर लिया ना, तो ऐसा मान लो कि आपकी ना बहुत भयंकर इंप्रूवमेंट है ना मतलब आंसर राइटिंग में हो जाएगी, इसकी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो इसमें आपने ना आपका उत्तर जो है तो उसको लिख लिया कि ये मेरा माई सेल्फ उत्तर है, ये ना टॉपर का उत्तर है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, इंट्रोडक्शन आपने पहले अपने क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन देखा कि ये जो मैंने लिखा है, कभी भी बुक को ना उठाते ही ना, इस बुक को जैसे अपन ट्रेडिशनल बुक होती है ना कि उठाया और उनको पढ़ लिया, नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं करना, उसको लास्ट रीडिंग के अंदर दौरान जरूर देखेंगे। सबसे पहले आपने ये बुक लाए घर पे रखी, सबसे पहले आपने ना 2022 का क्वेश्चन उठाया, 2022 का कोई पॉलिटी के दो या तीन क्वेश्चन जो भी हैं आपने लिखे, और लिखने के बाद आपने अपना उत्तर लिखा और टॉपर का उत्तर जो लिखा हुआ है ही उस बुक के अंदर आपने उसका इंट्रोडक्शन लिखा, ठीक है। इंट्रोडक्शन लिखने के बाद है ना मतलब आपने मतलब कि टॉपर वाला भी देखा, फिर इंट्रोडक्शन के बाद है ना आप ना मतलब आ जाओ कि आपके पॉइंट्स कैसे थे, ठीक है, पॉइंट्स को आपने देखा, फिर आपने ना मतलब कि इनोवेशन टॉपर से बढ़िया किया क्या, हो सकता है कि बहुत सारे क्वेश्चंस के अंदर आप मतलब कि जो इनोवेशन है वो आप ना मतलब कि ज्यादा बेटर कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद आप देखो कि आपके क्वेश्चन में ना फैक्ट्स कितने हैं, फिर आप ना देखो कि कंक्लूजन कैसा है आपका, ठीक है। अब आप ना इसको टॉपर के आंसर्स के साथ ना मतलब कंपेयर करो। जैसे आपने इंट्रोडक्शन लिखा तो इंट्रोडक्शन लिखा तो किसका ज्यादा बढ़िया था, यदि आपका बढ़िया था तो आप लिखो टॉपर वाले के क्रॉस लगा दो, ठीक है। फिर आप देखो कि ना पॉइंट्स मेरे कितने थे, जैसे आपने यदि आठ दस पॉइंट लिखे हैं, टॉपर ने तीन चार मतलब पांच पॉइंट लिखे हैं, यदि देखो आठ नौ पॉइंट है ना तब तो आप ना मतलब कि इक्वल कर दो कि दोनों के इक्वल है। यदि आपको लगे नहीं टॉपर वाले में ना पॉइंट तो है दस, मेरे वाले में अच्छा है, तो ना इधर टिक कर दो, इधर क्रॉस कर दो। फिर इनोवेशन में ना टॉपर ने किस तरीके से कोई माइक्रो डायग्राम यूज किया है, मैं आपको जैसे ही मेरे telegram channel पे आपने देखा होगा कई स्नैपशॉट वगैरह भेज रखे हैं कि कौन सा ना माइक्रो डायग्राम कैसे यूज किया। देखो एक चीज आप ये मान के चलो, यदि आपका प्रीलिम्स क्लियर हो गया है ना तो प्रीलिम्स क्लियर होने के बाद जिनके पास है ना सभी के पास लगभग इक्वल नॉलेज होगा। ये केवल आप ना मतलब कि आपकी ना मतलब आप किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हो ना उसकी साइकोलॉजी का गेम है कि आपने अपने कंटेंट को किस तरीके से प्रेजेंट किया, और वो यूपीएससी वाले उनको भी पता होता है कि सभी के पास लगभग सेम नॉलेज है, तो वो यही देखते हैं। तो इनोवेशन है ना मतलब कि किसने आपने जैसे ही मानो ऐसे, या इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि जैसे आपने पॉइंट्स लिखे ना तो आपने पॉइंट लिखे दस, टॉपर ने कितने लिखे बारह, मतलब आपने कुछ भी इनोवेशन किया तीन, टॉपर ने कितना किया इनोवेशन पांच। फिर आप देखो कि ना कितने फैक्ट्स थे, कहीं ऐसा तो नहीं कि ओवरलोडेड फैक्ट हो रहे हैं, जैसे कि आपने ना मतलब फैक्ट यूज किए फाइव, टॉपर ने यूज किए सेवन, ठीक है। फिर आप है ना कंक्लूजन के अंदर देखो कि किसका कंक्लूजन है ना मतलब कि ज्यादा बेटर है। इस तरीके से आपको ना एनालिसिस करना है, ठीक है। अब देखो किस किस चीज में आपको क्या ध्यान रखना है, इंट्रो और कंक्लूजन। देखो जैसे मेरे जैसा आदमी है जो दो साल बाद में ना क्वेश्चन आंसर लिख रहा है, तो हमारे जो इंट्रो कंक्लूजन के अंदर है ना करंट अफेयर थोड़ा सा कम झुकेंगे, लेकिन मैं हमेशा पहले बताता हूँ कि इंट्रोडक्शन एंड कंक्लूजन में सबसे बढ़िया जो चीज होती है ना वो करंट अफेयर होती है। आप सब लोग है ना मतलब अभी रिसेंटली जुड़े हुए हो तो आपके ना जो इंट्रोडक्शन कंक्लूजन करंट अफेयर के प्रति ना थोड़े से ज्यादा टिल्टेड रहने चाहिए। उसके अलावा जब भी पॉइंट्स देखो आप, पॉइंट्स है ना मतलब आपके पॉइंट्स यदि है ना मतलब कि टॉपर से ज्यादा पॉइंट्स आप लिख रहे हो तो आप मान लो कि बहुत सही ट्रैक पे हो, ठीक है। फिर आपको ऐसा भी लग सकता है कि यार जब टॉपर से ज्यादा पॉइंट मैं अभी लिख रहा हूं तो मेरे को आंसर राइटिंग करने की तो जरूरत है ही नहीं। नहीं बिल्कुल भाई, आपको अभी बहुत पढ़ने की जरूरत है, क्योंकि है ना हो सकता है कि ये जितने सारे मतलब कि आपने एक सब्जेक्ट में अच्छा लिख दिया हो, लेकिन है ना मतलब कितने सारे सब्जेक्ट हैं। यूपीएससी तो ओवरऑल है ना मतलब कि क्यूमुलेटिव रिजल्ट देता है ना कि उसमें एसे भी आता है, जीएस भी आता है, उसमें ऑप्शनल भी आता है, इंटरव्यू भी आता है, बहुत सारी चीजें आती हैं। और एट द प्रेजेंट टाइम और उसमें ना मतलब कि किस एग्जाम के टाइम पे आपने क्या लिखा और जो एग्जामिनर जो चेक करने वाला था उसकी सब्जेक्टिविटी क्या थी, वो सारी चीजें क्या करती हैं, डिपेंड करती हैं। तो एक सब्जेक्ट में यदि आप अच्छा लिख लो ना तो ये मतलब कि अपने आप को मतलब अवर उसमें मत ले जाना, मतलब अवर एक्साइटेड स्टेट में कि I am writing better than, मतलब उसको एकदम आपको अपने अप्रिसिएशन के तौर पे लिखना है कि यस मैं बराबर का लिख रहा हूं, तो और उसको मेहनत को आपको कंटिन्यू करना है। यदि आप ना बहुत भी कम लिखो ना तो भी मतलब ऐसे बिल्कुल भी है ना, मैं भी जैसे क्या करता था ना पुराने साल के टॉपर्स की कॉपी डाउनलोड कर लेता था और उनके साथ कंपेयर करता। कई बार ये होता कि उनके पॉइंट्स देख के ना मैं ऐसे पकड़ लेता, यार अब ये इतने सारे पॉइंट्स तो मेरे से कैसे लिखे जाएंगे, मैं यूपीएससी की सही तैयारी तो कर रहा हूँ या मैं गलत ट्रैक पे तो नहीं गया। तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। हर कोई आदमी जब स्टार्टिंग में एक बार तैयारी करना स्टार्ट करता है ना, तब वो ना मतलब कम ही पॉइंट्स लिखता है, वो धीरे धीरे ना इनलार्ज होते हैं। तो आप जब भी ऐसे पॉइंट लिखो ना, जैसे फॉर एग्जांपल की ऐसी सिचुएशन है ना मतलब कि अराइज हो सकती है कि ना मतलब पॉइंट्स में ना आपने पॉइंट लिखे पांच और जो टॉपर के पॉइंट लिखे हुए हैं ना वो, वो है बारह पॉइंट। अब आपको लगेगा यार कि ना मतलब सात पॉइंट है वो तो मेरे ना मतलब कि कम आ गए, अब इन सात पॉइंटों को क्या करूं? तो आपको उसमें ना एनालाइज करना है कि कौन से सात पॉइंट को ना मैं मतलब कि ना मिस कर रहा हूं, वो मिस क्यों किया। तो उसके साइड में ना एक है ना मतलब जो आपको रिव्यू के लिए भी रखना है कि जैसे मतलब लास्ट में कोई आपको एक टेबल बनानी, बना लेनी है ऐसे रिव्यू की, और उस रिव्यू की जो टेबल है ना उसके अंदर आपको लिखना है कि मैंने ये पांच पॉइंट है ना मिस किए थे एंड आई प्रॉमिस कि नेक्स्ट जब भी आंसर लिखूंगा ना उसमें ये मिस नहीं करूंगा। फिर आप जैसे इनोवेशन वाला देखा कि इनोवेशन में है ना मतलब कि क्या मैंने रेगुलर पॉइंट लिखे, देखो सब स्टाइल है, मतलब ऐसा भी हो सकता है कि आप बहुत सारे फ्लो डायग्राम बनाओ, लेकिन जरूरी नहीं है कि उस exam के अंदर है ना मतलब कि आपको फ्लो डायग्राम कब बनाते हैं, जब या तो अपने पास बहुत ज्यादा पॉइंट हो, आपको लगे कि यार अब ना मतलब मेरे पास पांच पॉइंट है, आपको मैं कई क्वेश्चंस के अंदर दिखाऊंगा अगले वीडियो में कि मेरे पास पांच पॉइंट थे लेकिन जगह इतनी सी बची थी, तो मैं क्या करूंगा क्लाउड डायग्राम बना दूंगा। कई बार होता है इतना बड़ा मतलब कि स्पेस पूरा खाली पड़ा है लेकिन मेरे पास है ना मतलब लिखने को कुछ भी नहीं है, तो मैं क्या करूंगा ना मैप वगैरह बना के ना स्पेस फिल करने की कोशिश करूंगा। तो वो टैक्टिक्स है ना आपको सीखनी है कि ना टॉपर ने ना वो इनोवेशन टैक्टिक्स है ना कौन सी लगाई। तो ये दोनों चीज क्लियर होगी, करंट अफेयर क्लियर होगा। फैक्ट्स, फैक्ट्स में देखो बहुत ज्यादा बैलेंस आपको लिखना होता है, हमेशा एक आर्गुमेंट देना होता है, उसको बैक करना होता है फैक्ट से, एग्जाम्पल से उनको बैक करना होता है। तो आपके यदि फैक्ट्स है ना टॉपर के आसपास चल रहे हैं ना, मतलब समझ लो आप बहुत सही लाइन पे चल रहे हो। यदि आप ना मतलब कि टॉपर ने पांच छह फैक्ट्स यूज किए और आपने दस बारह फैक्ट्स यूज किए ना, तो मतलब आप सोच लो कहीं ना कहीं ना मतलब फैक्ट्स का क्या हो रहा है, ओवरलोड हो रहा है। जो exam को मे बी exam ओरिएंटेड ना हो, मे बी वो उनकी जरूरत ना हो, तो वो जजमेंट आपको खुद को करना पड़ेगा। इतनी ये चीज आप एक बार मान के चलो कि ये जजमेंट आपने यदि खुद कर लिया ना कि यार मैं कहीं एक्स्ट्रा तो नहीं लिख रहा, कहीं मैं उस एक लिमिट को क्रॉस तो नहीं कर रहा, तो आप ना मतलब बहुत सही ट्रैक पे रहोगे। और यदि आपके फैक्ट सात से जैसे सात लिखे हुए हैं टॉपर के और आपने ना तीन चार ही लिखे या दो तीन लिखे, तो आपको समझ लेना है कि आपके क्वेश्चंस के अंदर अब आपको फैक्ट्स बढ़ाने की जरूरत है। कई बार क्या होता है ना कि यूपीएससी में बहुत सारे टॉपर्स अपने को बोलते हैं कि एनालिसिस, एनालिटिकल जो पार्ट होता है ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन देखो दोनों ही पार्ट इंपॉर्टेंट होता है। जब तक आप एनालिसिस को बैकअप नहीं करोगे ना फैक्ट्स के द्वारा, तो एनालिसिस कुछ काम का रहता नहीं है। तो इसलिए आप एनालिसिस को ना बैकअप करते रहो फैक्ट्स के द्वारा, और जो कंक्लूजन है उसमें आप देखो कि टॉपर ने किस तरीके से कंक्लूजन किया, कौन सी ना थीम के ऊपर कंक्लूजन किया, कौन सी गवर्नमेंट थीम के ऊपर कंक्लूजन किया, इस तरीके की ये सारी जो चीजें हैं ना यदि आपने उसको देख लिया ना तो आपके ना मतलब कि बहुत ज्यादा मतलब कि इसमें बेनिफिट होगा। तो मैं आपको ऐसा ही करूंगा, एक आंसर है ना मतलब आपने मतलब कि कोई भी आप ऐसा कर सकते हो, चलो कि ना।
जो व्लॉग है उसके ऊपर है ना मतलब कि मैं आपके लिए ओपन कर दूँगा कि मतलब आप वहाँ पे अपना क्वेश्चन है ना सबमिट कर सकते हो। तो सभी लोग है ना मतलब दो दो क्वेश्चन है ना आप सबमिट करना, उसमें से रैंडमली जो भी मेरे को बढ़िया लगेगा एक विजुअल आउटलुक से, उस क्वेश्चन को मैं ना आपको कंपेयर करके दिखाऊँगा, ठीक है। कंपेयर करके, या फिर आप टेलीग्राम पे यदि जिसके पास भी ना मतलब यूजर आईडी वगैरह हो तो वो वहाँ पे ना अपलोड कर सकते हैं। तो आप जो भी क्वेश्चन भेजोगे ना उसको मैं ना मतलब ये एनालिसिस, ये चार्ट शीट ना मैं आपको बना के दिखा दूँगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि यार है ना हाँ इस तरीके से हमें ना टॉपर के आंसर के साथ कंपेयर करना है। अब नेक्स्ट चीज देखते हैं अपन कि सर अब मेंस की टेस्ट सीरीज के साथ या ना डेली आंसर राइटिंग, अब देखो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि आजकल बहुत सारा चल रहा है ना कि बर्न योर टेस्ट सीरीज वाला, वो चीज ठीक है यार। देखो मतलब उसमें ना मतलब उन्होंने जो भी चीज बताई है ना वो मोस्टली ना मतलब फैक्चुअल चीजें हैं, क्योंकि आप जब भी ना प्रीलिम्स की मेंस की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो ना, किसी भी कोचिंग की ज्वाइन कर लो, बैंकर कॉस्टली मतलब कि एक तो टेस्ट सीरीज होती है और उसके अंदर जो मतलब जो मेंस वाले स्टूडेंट होते हैं ना वही उसको जनरली हर कोचिंग के अंदर चेक करते हैं। तो जैसे मेरे से भी बहुत सारे लोगों ने पूछा कि मेंस की टेस्ट सीरीज कहाँ की ज्वाइन करें, तो मैंने बताया कि हर जगह की टेस्ट सीरीज है ना सेम है। सेम क्यों है? क्योंकि जो मेंस वाले जो बच्चे हैं ना, जो मतलब कि तीन चार मेंस के बाद क्वालिफाई, क्वालिफाई नहीं कर पाए और उनको दिल्ली रहने के लिए मतलब अपना कुछ, कुछ ना कुछ तो कमाना ही है, तो वो लोग क्या करते हैं ना कि ये टेस्ट सीरीज वगैरह है ना मतलब कि ज्वाइन करते हैं। तो टेस्ट सीरीज मतलब चे-, चेकिंग के लिए ना मतलब कि ज्वाइन करते हैं, तो वो लोग ज्वाइन कर लेते हैं, मतलब वो चेक करते हैं, तो लगभग सभी का सेम ही स्टैंडर्ड से चेक करते हैं। और है ना मतलब आदमी को हमेशा एक डर रहता है, देखो आपने ना किसी को ना मतलब कि दस में से ना मतलब मानो सात नंबर दे दिए दस में से, ठीक है, और किसी को दो नंबर दे दिए दस में से, इन दोनों ही सिचुएशन में ना मतलब जो भी कोचिंग का जो टेस्ट सीरीज का हेड होगा ना वो आपको बुला लेगा, दो नंबर क्यों दिए भाई बता, इसमें और क्या अच्छा लिख सकता था, सात नंबर क्यों दिए, वाह मतलब तेरे को ये बहुत खतरनाक लग रहा है, मतलब इसमें ये कमी नहीं है क्या, इसमें ये कमी नहीं है क्या। तो उस चीज के डर से है ना मतलब कि टेस्ट सीरीज में हमेशा एक जनरली ये देखा जाता है तीन से लेके ना छह साढ़े छह मार्क्स के बीच में एक है ना रैंडम मार्क्स है ना आपको दे देते हैं। तो उससे बहुत ज्यादा मतलब बेनिफिट नहीं होता। बेनिफिट किससे होता है? बेनिफिट इस चीज से होता है कि आपने ना मतलब कि जो टॉपर्स ने ना उस मतलब जो भी चेक करने वाले लोग हैं उन्होंने उसके अंदर कितना कमेंट लिखा है। कई बार है ना मतलब कॉपी बहुत बढ़िया चेक होती थी जिसके अंदर है ना मतलब अच्छा कोई मतलब कॉपी चेकर मिल जाता था, और वो कॉपी चेकर क्या करता था ना मतलब एक एक डिटेल में बताता था कि आपके इंट्रोडक्शन में ये गलती होगी, बॉडी के अंदर ये दिक्कत हो रही है, इसके ना मतलब फैक्ट्स में आपकी ये कमी है, उस प्रकार का हो तो ठीक है। यदि आपने कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है और आपको लगता है कि टेस्ट सीरीज से उतना बेनिफिट नहीं हो रहा है, तो ये बुक आपके लिए बहुत ही एकदम सही तरीके से काम करेगी। क्योंकि आपको क्या करना है, इसमें कितने पेपर होंगे, देखो छह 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 अठारह पेपर, तो वो चार पाँच इथिक्स के, मतलब आपके पास 23 पेपर्स हैं। 23 से ज्यादा है ना, अब आपके पास जो टाइम है, मतलब जो भी है 23 से ज्यादा पेपर है ना, कोई लगभग लिखता नहीं है। और 23 भी पेपर कौन से हैं, यूपीएससी के हैं सारे के सारे, एकदम हाईएस्ट क्वालिटी के पेपर हैं सारे के सारे। तो मतलब जो यूपीएससी के पेपर आपने यदि 23 पेपर है ना, मतलब कि खुद से लिख लिए ना हाथ से, मैं गारंटेड बात बोल रहा हूँ, आपने साढ़े चार सौ क्वेश्चन सोल्व कर लिए। मैं हमेशा कई बार मेरे वीडियो में बोलता हूँ, मेंस लिखने जाने से पहले यदि आपने 500 क्वेश्चन सोल्व नहीं किए हैं तो आपको मेंस में डर लगेगा। यदि 500 क्वेश्चन सोल्व कर रखे हैं तो आपको कोई डर नहीं लगेगा। तो ये साढ़े चार सौ क्वेश्चन तो यहाँ है और लगातार इन बुक्स को ना अपडेट करते रहेंगे। अभी तो देखो कि ये जल्दी से आइडिया आया था तो हमने मतलब कि जितना भी टाइम था उसके अंदर है ना मतलब लिख के अभी आपके सामने ही है, इसको लगातार अपडेट करते रहेंगे। जैसे आप है ना सत्रह का पेपर भी इंक्लूड कर लेंगे, धीरे धीरे मतलब डिमांड आएगी तो सोलह का पेपर भी इंक्लूड कर लेंगे, और हमें लगेगा कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा जल्दबाजी में सही नहीं लिखा गया था उसको हटा देंगे, नया क्वेश्चन उसकी जगह मतलब कि वापस से एक नया आंसर लिख लेंगे। तो वो सारी चीजें इसमें होती रहेंगी। तो यदि आपने मेंस टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है और आपको लगता है कि ना मेंस टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने से मेरे को कुछ खास बेनिफिट नहीं हो रहा है, तो ये बुक आपको एकदम मतलब आपके ना मतलब चार सौ रुपए के अंदर ये बुक आपके पास आ जाएगी। तो चार सौ रुपए की एक टेस्ट सीरीज आपकी है ना मतलब इससे ज्यादा सस्ता क्या ही होगा, तो मतलब वो है। और फिर डेली आंसर राइटिंग करने वालों के लिए भी है ना ये बहुत मतलब कि बेनिफिट वाली चीज हो सकती है, क्योंकि जैसे मैं बताता हूँ आपको, मैं डेली आंसर राइटिंग करता था ना, तो मैं मतलब कि विजन की जो टेस्ट सीरीज होती थी ना वो ले आता था और उससे दो क्वेश्चन लिखे और फिर जो उनका मॉडल आंसर होता ना उसके साथ कंपेयर करने की कोशिश करता था। लेकिन मॉडल आंसर के साथ कंपेयर करने में ना दो तीन दिक्कतें होती है कि एक तो ना टू द पॉइंट नहीं होता यार, मतलब अब जैसे कंटेंट मतलब कि क्वेश्चन पूछ रहा है कुछ और और वो बता रहे होते हो कुछ और। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे प्रेशर मतलब कि ग्रुप का कोई क्वेश्चन है कि प्रेशर ग्रुप किस तरीके से इन्फ्लुएंस कर देता है पॉलिटिक्स को और किस तरीके से जो इनफॉर्मल प्रेशर ग्रुप है ना वो ज्यादा बेटर परफॉर्म करता है, वो इनफॉर्मल वो ना प्रेशर ग्रुप की सारी चीज लिख देंगे, मतलब वो तो क्या करेंगे ना डेढ़ पेज का उत्तर दे देंगे, उसमें डेढ़ पेज में उसका क्वेश्चन का उत्तर भी होगा और इधर उधर की सारी बातें भी होंगी। तो आदमी को ये नहीं पता चलता कि एक्चुअल एग्जाम में क्या लिखना है, कैसे टू द पॉइंट पहुंचना है। यहाँ पे आपको क्या कि एकदम वो चीज पता चल जाएगी कि ये चीज लिखनी है। तो जो डेली आंसर राइटिंग जो मैं करता था ना वो चीज आप है ना मतलब इस बुक के साथ कर सकते हो। आप डेली डिसाइड कर लो कि आपको दो महीने के अंदर है ना परफेक्ट बनना है, दो महीने के अंदर परफेक्ट बनना है, मतलब आपके पास कितने दिन हो गए, साठ दिन हो गए, ठीक है। साठ दिन में आपको मतलब इस बुक में करना है तो छह सात क्वेश्चन आपको डेली सोल्व करने हैं, लेकिन थोड़ा ज्यादा होगा तो अभी, लेकिन मेंस वालों के लिए ना इतना करना ही पड़ेगा। तो छह सात क्वेश्चन आप डेली लिखो, बुक के साथ लिखो और ये चार्ट बनाओ। और इस चार्ट में यदि आपको ऐसा लगे ना फिफ्टी परसेंट चार्ट में ना आप ना टॉपर से बढ़िया उत्तर लिख रहे हो ना, तो आपकी गारंटेड है इस बार आप एक बढ़िया रैंक के साथ और एक बढ़िया सिलेक्शन लेके जाओगे। यदि आपका ना मतलब कि ऐसा लग रहा है कि सारे क्वेश्चन आप ना मतलब बढ़िया नहीं लिख पा रहे तो आपको इंप्रूवमेंट की जरूरत है। और बाकी ना डेली आंसर राइटिंग में ये बड़ी चीज काम आती है। सेकंड चीज इस बुक का ये है कि ये प्रिंटेड फॉर्म में आती है ना तो आपको समझ में नहीं आता कि टॉपर ने एक्चुअली कौन सी चीज को अंडरलाइन किया हुआ। जैसे बहुत बार बोलते हैं ना कि अंडरलाइन, मैं तो पहले क्या करता था ना सारी चीज इंपॉर्टेंट लगती कि यार जो पेपर में यदि आप किसी क्वेश्चन, क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हो तो मतलब आपको सारी चीज इंपॉर्टेंट लग रही है, सारी चीज इंपॉर्टेंट नहीं होती ना, तो वो कौन सी चीज को अंडरलाइन करना है, कब कौन सा माइक्रो डायग्राम बनाया। कई बार बोल देते हैं माइक्रो डायग्राम बनाओ, अब बच्चा कंफ्यूज कि यार कहाँ बनाऊं मैं माइक्रो डायग्राम, तो वो आपको पता चलेगा कि यहाँ डायग्राम बनाया, यहाँ मैप बनाया है, और अलग अलग टॉपर है, सबकी अलग अलग स्ट्रेटेजी। जैसे मैं काफी ऑर्थोडॉक्स था, मतलब मेरे को ना मतलब ऐसे था कि जो क्वेश्चन पूछा है उसको बहुत ज्यादा स्टैंडर्ड तरीके से अपने को लिखना है, बहुत ज्यादा मतलब कि इनोवेशन जब अपनी को उस क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट हो, ऑर्गेनिकली वहां पे फिट हो रहा हो ना, तभी ना अपने को इनोवेशन करना है, वरना बहुत ज्यादा अपने मतलब कि एक स्मूथ उस पे चलेंगे, ठीक है। बाकी टॉपर्स हो सकते हैं कि उनको लगता होगा कि इनोवेशन करना जरूरी है, कुछ लोगों को ना डायग्राम बनाना अच्छा लगता है, किसी को मैप बनाना अच्छा लगता है, किस प्रकार से प्रेजेंटेशन हो। आपके सामने पांच टॉपर एक साथ ना मतलब अपनी प्रेजेंट करेंगे चीजें कि हमने इस तरीके से किया, पांच पांच तो पांच हर टॉपर से आपने ना दो दो तीन तीन चार चार बातें भी सीख ली ना, तो ये बीस पच्चीस बातें आपकी आंसर राइटिंग के अंदर है ना काफी ज्यादा बदलाव कर देंगी। अभी देखो ये एक बार शॉर्ट के अंदर ये, इसके बाद आपको ना वो शीट बनानी है, कंपेयर शीट, ठीक है। ये कंपेयर शीट आपको ना मतलब कि आपकी आंसर राइटिंग को सबसे ज्यादा इंप्रूव कर देगी, तो वो कंपेयर शीट बनाओ। बाकी आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट होना तो यार आप ना मतलब कि मेरे को बताना, मैं सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। आई होप कि ये बुक है ना मतलब आपके काफी ज्यादा मतलब कि काम आएगी। हमने मतलब कि जो भी जितना भी एफर्ट कर सकते थे कि मतलब कि कल को मतलब कि कोई भी आप में से सेलेक्ट होगा और वो बोलेगा ना कि सर आंसर राइटिंग करते समय आपकी बुक से ये चीज सीखी, तो वही मतलब एक इसमें है ना मतलब एक हैप्पीनेस है ना मतलब हम आपसे डेराइव करेंगे, और वो मतलब ऐसा लगेगा कि जो हमारी स्ट्रेटेजी थी ना वो एक बार फिर से यूपीएससी के अंदर जीत रही है। तो वो चीज जो खुशी है ना वो आप सब लोग दे सकते हो, लेकिन इसको एकदम बहुत ज्यादा आपको रिगरसली मतलब मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा मत करना जैसे कुछ लोग ऐसे सोच रहे हैं कि ये बुक ले आएंगे और है ना मॉडल आंसर है ना मतलब रात को ना लेट के उसको सारी को पढ़ दिया दो तीन बार और उसको रट लिया, उससे बिल्कुल फायदा नहीं होगा। फायदा तभी होगा जब पहले आप लिखोगे फिर इससे कंपेयर करोगे, ठीक है। लिखना पहले क्वेश्चन, फिर कंपेयर करना, फिर चार्ट बनाना, फिर मेरे को बताना कभी कोई दिक्कत आए कि आपको ना ये दिक्कत आ गई, या फिर आप ये कर सकते हो अपने क्वेश्चंस को ना मतलब कि इस व्लॉग के ऊपर है ना आप ना क्या कर सकते हो अपलोड कर सकते हो, फिर मैं वहां से आपका चेक कर लूंगा, कंपेयर करके बता दूंगा कि इसके साथ ये कंपेरिजन है। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए मतलब कि कुछ हेल्प करेगा, आपको जो आपके डाउट्स वगैरह थे वो सोल्व करेगा। इसके अलावा कोई भी डाउट होना तो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं मतलब कि कोशिश करूंगा कि मैं उनको सोल्व कर सकूं। तब तक के लिए आप एकदम जी जान से लगे रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।